चलिए आज के क्लास में हम लोग देखेंगे, ठीक है, बराबर एवं नागार्जुनी गुफा है, ठीक है। इससे पहले हम लोग अशोक के सम्राट, अशोक सम्राट के बारे में, उनके प्रशासन, उनके शिलालेख, स्तंभ लेख के बारे में पढ़ा था, ठीक है। तो बराबर की गुफा की बात करेंगे तो सम्राट अशोक ने आजीवक संप्रदाय के भिक्षुओं के वर्षावास के लिए नागार्जुन गुफाएं एवं बराबर की पहाड़ी की एकात्मक चट्टानों को काटकर दोनों में शैलकृत गुफाओं का निर्माण करवाया था, ठीक है। बिहार के गया के निकट बराबर की गुफा है, चट्टानों को काटकर बनाई गई सबसे पुरानी गुफा है, ठीक है। इनमें से ज्यादातर गुफा के संबंध की बात करेंगे तो मौर्य काल से है। कुछ गुफाओं में अशोक के शिलालेख को देखा जा सकता है। ये गुफाएं बिहार के गया से करीब 24 किलोमीटर दूर, ठीक है, वर्तमान जहानाबाद जिले में आपको देखने को मिलता है, ठीक है। मौर्य काल की ये गुफाएं जहानाबाद जिला में स्थित बराबर, ठीक है, बराबर में चार गुफा है और नागार्जुनी में तीन गुफा है, ठीक है। इन दोनों को मतलब क्या है, जुड़वा पहाड़ियों में स्थित है, ठीक है। तो बराबर की गुफा की बात करेंगे जहानाबाद में मिलेगा, जो कि गया से 24 किलोमीटर दूर है, ठीक है। इसमें चार गुफा आपको बराबर में मिलेगा, ठीक है। नागार्जुनी में आपको कितने, तो तीन गुफा मिलेगा, ठीक है। जुड़वा पहाड़ियों में स्थित है। बराबर की गुफाओं में, बराबर की गुफाओं से एक दशमलव छह किलोमीटर की दूरी पर नागार्जुनी, नागार्जुनी पहाड़ी की गुफाओं को ही नागार्जुनी गुफाएं कहा जाता है, ठीक है। दोनों पास में है, दोनों के बीच में दूरी की बात करेंगे मात्र एक दशमलव छह किलोमीटर दूरी है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या है, तो ये सारे के सारे चट्टानों को काट कर बनाए गए, ठीक है। चट्टानों को काट कर बनाए गए कच्छ अशोक दो सौ बहत्तर से दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व शासनकाल था ना, और उसके पौत्र दशरथ के द्वारा निर्मित है, ठीक। बात करेंगे तो वो स्वयं क्या थे, तो स्वयं भी मतलब क्या थे, बौद्ध थे, या ध्यान में रखना है, खुद भी मतलब बौद्ध धर्म से संबंध रखते थे, लेकिन एक धार्मिक सहिष्णुता की नीति के तहत उन्होंने विभिन्न संप्रदायों को भी मतलब पनपने का अवसर दिया, इसलिए आजीविकों के लिए इन्होंने मतलब क्या किया, इन सारी चीजें की व्यवस्था की थी, ठीक है। ध्यान रखना है इन गुफाओं का उपयोग आजीवक संप्रदाय के, ठीक है, आजीवक संप्रदाय के सन्यासियों के द्वारा किया गया था, ठीक है। किसके द्वारा किया गया था, तो आजीवक संप्रदाय के सन्यासियों के द्वारा मतलब इसका उपयोग किया गया था। इस संप्रदाय का संस्थापक की बात करेंगे तो मखली गोसाल की बात करेंगे तो आजीवक के क्या थे, तो सम, क्या थे, तो संस्थापक थे। इसके अलावा ठीक है, बात करेंगे इसके अलावा इस चट्टान, इस स्थान पर चट्टानों से निर्मित कई बौद्ध और हिंदू मूर्तियां भी पाई जाती है। क्या पाई जाती है, तो यहाँ पे बहुत सारे हिंदू बौद्ध मूर्तियां भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। बात करेंगे यहाँ पे कौन कौन सी गुफा है, तो बराबर में आपको चार गुफाएं आपको देखने को मिलता है। पहला गुफा का नाम कर्ण चौपार है, इसके बारे में हम लोगों ने चर्चा भी किया था।
उसका लोमहर्ष ऋषि का गुफा आपको देखने को मिलेगा, फिर आपको सुदामा मिलेगा और फिर आपको विश्व झोपड़ी मिलेगा, ठीक है। एग्जाम में प्रश्न क्या आएंगे, बताइए इनमें से कौन सा गुफा नहीं है या फिर है, ठीक है। तो याद रखिए कर्ण चौपर है, लोमहर्ष ऋषि का गुफा है, सुदामा गुफा है और विश्व झोपड़ी है, ठीक है। इसमें सुदामा और लोमहर्ष ऋषि गुफा चट्टानों को काटकर बनाई जाने वाली गुफाओं की वास्तुकला का सबसे प्रारंभिक उदाहरण आपको देखने को मिलता है। मतलब चट्टान को काटकर जो गुफा जो बनाई गई थी उसमें, ठीक है, सुदामा और लोमहर्ष ऋषि की गुफाओं की बात करेंगे तो ये सबसे आरंभिक उदाहरण आपको देखने को मिलता है, ठीक है। इनमें मौर्य काल में निर्मित वास्तुकला संबंधी विवरण भी आपको मौजूद है, ठीक है। इसमें, इसमें कुछ सदी के बाद गुफा वास्तुकला महाराष्ट्र में अजंता और कार्ले की गुफाओं में पाए जाने वाले विशाल बौद्ध चट्टे के रूप में प्रतिबिंबित भी होता है। मतलब इसी से मिलता जुलता महाराष्ट्र में भी आपको गुफा देखने को मिलेगा। कौन सी गुफा है? तो अजंता और कार्ले की गुफा। कौन सी गुफा है? तो अजंता और कार्ले की गुफा है, इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब आते ये तो, ये तो हो गया ना, किसके बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो सुदामा और लोमहर्ष ऋषि के बारे में, ठीक है, जो कि आरंभिक गुफा का क्या है, उदाहरण है। अब आते लोमस, लोमस की बात करेंगे, फिर लोमा ऋषि के गुफा के बारे में हम लोग जानते हैं, चारों गुफा के बारे में संक्षेप में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। मेहराब की तरह आकार वाले ऋषि गुफा एकात्मक चट्टानों को काट कर और तराश कर बनाई गई, ठीक है। गुफा के प्रवेश द्वार पे दो शिलालेख मिलते हैं, ठीक है। लोमहर्ष गुफा में जब प्रवेश करेंगे तो दो आपको शिलालेख आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है, जिनमें गुप्तोत्तर काल के मौखरी शासकों, ठीक है, शार्दुल वर्मन एवं उनके पुत्र अनंत वर्मन का उल्लेख है, ठीक है। इन गुफा में आप जाओगे तो किनका उल्लेख देखने को मिलेगा? शार्दुल वर्मन एवं उनके पुत्र अनंत वर्मन का आपको यहाँ पे उल्लेख आपको देखने को मिलता है, ये भी आप देखें, ध्यान में रखें, ठीक है। किनका उल्लेख है? तो गुफा के प्रवेश द्वार पे दो शिलालेख मिलते हैं जिसमें गुप्तोत्तर काल के मौखरी शासक शार्दुल वर्मन और उनके पुत्र अनंत वर्मन का उल्लेख है, ठीक है। एक दूसरे ब्राह्मी अभिलेख में इस जगह को, ठीक है, गोरखगिरी नाम से भी उल्लेख किया गया, ठीक है। तो लोमहर्ष ऋषि के गुफा के पास का जो जगह जो है उसको किस नाम से उल्लेख किया गया है? तो उसको गोरखगिरी, क्या नाम है उसका? गोरखगिरी के नाम से भी उल्लेख किया गया, ठीक है। ये सारे के सारे प्रश्न जो तो लोमहर्ष ऋषि के गुफा से थे, ठीक है। आकार की बात करें, मेहराब की तरह आकार वाली ऋषि गुफा एकात्मक चट्टानों से तराश कर बनाई गई, ठीक है। गुफा में प्रवेश करेंगे तो वहां पे क्या मिलते हैं? शिलालेख मिलते हैं। शिलालेख में दो शासक के बारे में जानकारी मिलती है, जो कि मौखरी शासक जिनका नाम है शार्दुल वर्मन और साथ में उनके पुत्र अनंत वर्मन के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। आप यहाँ पे जाओगे तो ब्राह्मी लिपि में भी एक जगह का नाम उल्लेख देखने को मिलता है, जहां से पता चलता है इस जगह का नाम क्या है, तो गोरखगिरी, ठीक है, ध्यान में रखना है, ठीक है। अब आते सुदामा गुफा, ठीक है, ध्यान में रखना है। सुदामा गुफा की बात करें, ये गुफा दो सौ इकसठ ईसा पूर्व, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ये गुफा की बात करेंगे सुदामा गुफा, तो ये दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में मौर्य सम्राट अशोक द्वारा बौद्ध भिक्षुओं को समर्पित की गई थी, ठीक है।
तो सुदामा गुफा की बात करेंगे तो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में मौर्य सम्राट अशोक के द्वारा बौद्ध भिक्षुओं को समर्पित कर दी गई थी, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या है सुदामा गुफा? तो ये आयताकार मंडप के साथ वृत्तीय मेहराबदार कक्ष बना हुआ है, ठीक है। इसमें क्या है? तो इसमें एक आयताकार मंडप के साथ वृत्तीय मेहराब का कक्ष बना हुआ है। अब आते कर्ण चौपार गुफा की बात करेंगे जो कि तीसरे नंबर की गुफा है। ये पॉलिश युक्त सतहों के साथ एकल आयताकार कमरे के रूप में बना हुआ है, जिसमें ऐसे शिलालेख मौजूद है जो संभवतः संभवतः 245 ईसा पूर्व के है, ठीक है। कुछ इतिहासकार इसे महाभारत कालीन भी मानते हैं। किस गुफा को? तो कर्ण चौपार गुफा को महाभारत कालीन मानते हैं, वैसे 245 ईसा पूर्व के संभवतः हो सकते हैं। अब आते हैं विश्व झोपड़ी, ठीक है। तो विश्व झोपड़ी की बात करेंगे तो इसमें दो आयताकार कमरे मौजूद है। विश्व झोपड़ी में कितने हैं? तो दो आयताकार आपको यहाँ पे कमरे मौजूद है जो चट्टानों को काट कर बनाए गए, ठीक है। आजीविकों के समर्पित इस गुफा में अशोककालीन शिलालेख भी आपको देखने को मिलते हैं। अपने शासन के बारहवें वर्ष में इसका निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था। किसका? विश्व झोपड़ी के गुफा, ठीक है। तो बराबर के गुफा में आपको चार गुफा आपको देखने को मिला, मैंने सबके बारे में आपको बताया, फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, सुनिएगा। गुफा का नाम, गुफा का नाम है सबसे पहले कौन सी गुफा है? लोमहर्ष ऋषि का गुफा, कर्ण चौपार गुफा, ठीक है, सुदामा गुफा और अंतिम में विश्व झोपड़ी, ठीक है। नागार्जुनी गुफा में आपको तीन प्रकार की गुफा मिलता था। यहाँ पे कितना था? तो तीन प्रकार के यहाँ पे क्या थे? गुफा थे। ध्यान रखेंगे, तीनों प्रकार के गुफा का नाम हम लोग देखेंगे। सबसे पहले गुफा कौन सा है? तो गोपिका गुफा, ठीक है। नागार्जुनी पहाड़ी की गुफा बराबर पहाड़ियों की से छोटी है एवं नहीं है, ये तीन गुफाएं इस प्रकार है, ठीक है। कौन कौन सी है? तो गोपिका गुफा ये नागार्जुनी पहाड़ी की तीन महत्वपूर्ण गुफाओं में से सबसे बड़ी गुफा है, ठीक है। तो गोपिका गुफा की बात करेंगे तो नागार्जुनी पहाड़ी में तीन गुफा जो देखने को मिलते हैं ना, उसमें सबसे बड़ी यही है, ठीक है। ध्यान रखना, शिलालेख के अनुसार इसे लगभग तीन सौ बत्तीस ईसा पूर्व में दशरथ के द्वारा आजीवक संप्रदाय के अनुयायियों को समर्पित किया गया था। इस गुफा की छत की बात करें, इस गुफा की छत कैसी है? तो यहाँ पर भी आपको मेहराबदार आपको देखने को मिलता है, ध्यान में रखेंगे, ठीक है। अब आते हैं देखेंगे दूसरे नंबर पे कौन सा है, तो बापियाका गुफा, ठीक है। तो बापियाका गुफा की बात करेंगे तो ये अशोक के पुत्र दशरथ के द्वारा निर्मित है, इसे आजीवक संप्रदाय के अनुयायियों को समर्पित किया गया था, ठीक है। अब वेदातिक गुफा की बात करेंगे तो यह बापियका गुफा के निकट पश्चिम में स्थित है, यह आजीवक संप्रदाय के अनुयायियों को समर्पित है। तो नागार्जुनी गुफा है मुख्य रूप से आजीवकों को समर्पित है, जबकि बात करेंगे बराबर की गुफा है तो आजीवक के लिए भी है, साथ में मतलब किसी के लिए बौद्ध के लिए भी, ठीक है। तो नागार्जुनी पहाड़ी में आपको नागार्जुनी गुफा तीन प्रकार के हैं। गोपिका गुफा ध्यान में रखेंगे, बापियाका गुफा ध्यान में रखेंगे, आप वेदातिक गुफा ध्यान में रखेंगे, ठीक है। अब बराबर के पहाड़ी में कितने गुफा थे? तो बराबर की पहाड़ी में चार गुफा थे। और नागार्जुनी पहाड़ी में गुफाओं की संख्या कितनी थी? नागार्जुनी पहाड़ी में गुफाओं की संख्या की बात करेंगे तो तीन गुफाएं आपको देखने को मिले हैं, जरा आप इसे ध्यान में रखें, ठीक है। आप चलेंगे, हम लोग देखेंगे आजकल मौर्य काल का प्रशासन, मौर्य काल का प्रशासन किस प्रकार से चलता था, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में हम लोग समझते हैं, ठीक है। सबसे पहले मौर्य काल के प्रशासन के बारे में लोग क्या पढ़ेंगे?
तो मौर्यकालीन प्रशासन की जानकारी हमें कहाँ से मिलती है, ठीक है? तो दो तीन पुस्तक है, मेनली दो पुस्तक है, वहां से मौर्यकालीन प्रशासन के बारे में हमें जानकारी मिलती है। एक पुस्तक से आप लोग परिचित है जिसका नाम है इंडिका, जो कि मेगास्थनीज के द्वारा लिखी गई थी। दूसरा पुस्तक की बात की, इससे भी आप लोग परिचित है, इसका नाम क्या है, अर्थशास्त्र, ठीक है। ये चाणक्य के द्वारा लिखी पुस्तक है, इससे भी आप लोग परिचित है। दोनों पुस्तक में मौर्यकालीन प्रशासन के बारे में हमें विस्तृत जानकारी क्या होती है, प्राप्त होती है, ठीक है। पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन मेगास्थनीज कृत इंडिका में आपको देखने को मिलता है। पाटलिपुत्र की बात करेंगे तो इस पुस्तक में पोलीब्रोथा कहा गया है। क्या कहा गया है? मेगास्थनीज ने क्या कहा इस पुस्तक में? पाटलिपुत्र का नाम क्या रखा? उसने बोला भाई साहब ये पोलीब्रोथा है, ठीक है। भारत में सर्वप्रथम मौर्य प्रशासन काल में राष्ट्रीय राजनीतिक एकता जो थी स्थापित हुई थी, ठीक है। मतलब मौर्य प्रशासन के शासन काल में ही सबसे पहले राष्ट्रीय एकता की बात करेंगे स्थापित हुई थी, जहां पे अखंड भारत जो था मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के समय था, काफी विस्तार, काफी बड़ा था, ठीक है। मौर्य प्रशासन में सत्ता का सुदृढ़ केंद्रीयकरण, परंतु राजा निरंकुश नहीं होता था, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। सत्ता का सुदृढ़ केंद्रीयकरण था, था मतलब पावर का डिसेंट्रलाइज नहीं था, पावर तो एक ही जगह था, लेकिन फिर भी राजा जो होता था कल्याणकारी होता था, न कि मतलब क्या था, निरंकुश होता था, ठीक है। मौर्य काल में अपेक्षाकृत गणतंत्र का ह्रास हुआ, राजतंत्रात्मक व्यवस्था की जड़ें जो थी सुदृढ़ हुई। डेमोक्रेसी मतलब डाउन हो गया क्योंकि पावर का डिसेंट्रलाइज नहीं था, पावर क्या हो गया, सेंट्रलाइज हो गया, पावर का केंद्रीयकरण हो गया, पावर कुछ लोगों के पास था, इसलिए गणतंत्र का ह्रास होता है। राजतंत्रात्मक व्यवस्था की बात करेंगे तो यहाँ पे स्थिति उनकी क्या हो गई, अच्छी हो गई, ठीक है। अब आते केंद्रीय प्रशासन। केंद्रीय प्रशासन कैसे चलता था? जो बड़े अधिकारी थे और साथ में शीर्षस्थ अधिकारी, जो सबसे बड़े अधिकारी होते जो कि शीर्ष पे होते थे, उनको तीर्थ कहा जाता था, ठीक है। अगर अर्थशास्त्र में अगर बात करेंगे तो इन तीर्थों की संख्या कितनी थी? ये तीर्थों की संख्या अट्ठारह हुआ करती थी। The most senior officer होते थे, ठीक है, इनसे बड़ा कोई अधिकारी नहीं होता था। अठारह क्या होते थे, शीर्ष ये तीर्थ होते थे, ये केंद्रीय प्रशासन को चलाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते थे। अधिकतर स्थानों पे इन्हें महामात्या की संज्ञा दी गई है। इसमें महत्वपूर्ण तीर्थ या महामात्य मंत्री और पुरोहित थे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो सबसे महत्वपूर्ण तीर्थ की बात करेंगे तो महामात्य मंत्री जो कि प्रधानमंत्री के बराबर था, और पुरोहित है जो कि धार्मिक मामलों को देखता था और राजा को एडवाइस भी देता था, ठीक है। तो तीर्थ की बात करेंगे जो अठारह तीर्थ जो बताए गए इनको क्या बोलते थे, महामात्या के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। सैन्य व्यवस्था की बात करेंगे तो सैन्य व्यवस्था कैसी थी? तो सैन्य व्यवस्था छह समितियों में विभक्त थी। छह समिति थे और प्रत्येक समिति में कितने विशेषज्ञ होते थे? पांच पांच विशेषज्ञ होते थे, ठीक है, पांच सैन्य विशेषज्ञ होते थे। पैदल सेना थी जिसको पागा सेना कहते थे, अश्व सेना थी, गज सेना थी जिसको हस्ती सेना कहते हैं, रथ सेना थी। मतलब यहाँ पे सेना की बात करेंगे, चतुरंगनी सेना थी जिसमें पैदल भी था, हाथी भी था, घोड़ा भी था, रथ भी था, ठीक है, ध्यान में। तथा नौ सेना की भी व्यवस्था थी, नौ सेना मतलब नेवल भी था, ठीक है, इतना डेवलप था। सैन्य प्रशासन की बात करेंगे तो मौर्य के टाइम में।
सैनिक प्रबंध का सर्वोच्च अधिकारी अंतपाल कहलाता था, ये सीमांत क्षेत्रों का भी व्यवस्थापक था। तो सैनिक प्रबंध का जो सर्वोच्च अधिकारी की बात करेंगे वो क्या बोलते थे? अंतपाल कहते थे। क्या कहते थे? अंतपाल कहते थे, ठीक है, ध्यान में रखेंगे, काफी अधिक महत्वपूर्ण है, ठीक है, ध्यान में इसको रखना है। क्या है? तो यहाँ पे अंतपाल है, ठीक है। तो अंतपाल का क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होता था? तो अंतपाल की रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करेंगे तो क्या होता था? ये सीमांत क्षेत्रों का भी मतलब व्यवस्थापक होता था। मेगास्थनीज के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य की सेना छह लाख पैदल, पचास हजार अश्वारोही, नौ हजार हाथी और आठ सौ रथों में सुसज्जित थी, ठीक है। कितने थे सेना का नाम बताइए, कितने सेना थे?
छह लाख पैदल
पैदल सेना। हम्म
छह लाख पैदल सेना
और पचास हजार अश्वारोही, नौ हजार हाथी, आठ सौ रथ।
ठीक है, हाँ बिल्कुल, आठ सौ रथ हुआ करते थे, नौ हजार हाथी था, ठीक है, पचास हजार अश्वारोही था, छह लाख की बात करेंगे पैदल सेना थे, ठीक है, ध्यान में रखना है। अब आते हैं यहाँ पे देखेंगे प्राच्य, ठीक है, प्राच्य की बात करेंगे, देखिए मौर्य साम्राज्य की ना पांच प्रांत हुआ करते थे, पहले से तो चार ही था, लेकिन बाद में कलिंग को अशोक ने जोड़ दिया था, ठीक है। कौन कौन थे? प्राच्य की बात करेंगे, इसकी राजधानी पाटलिपुत्र थी, ये राजधानी थी इनकी। उत्तरापथ की बात करें तक्षशिला को उत्तरापथ कहते थे, दक्षिणापथ की बात करें स्वर्णगिरी की पर कहते थे, अवंती राष्ट्र की बात करें उज्जैनी जो थी इसकी राजधानी हुआ करती थी, ठीक है, जहां का कभी शासक जो था, ठीक है, कौन था? अशोक भी था। अब चलिए मैं अब जरा बात करूं आपसे, प्राच्य की बात करेंगे, प्राच्य की राजधानी पाटलिपुत्र थी। वर्तमान स्थिति क्या है तो आप बता ही दोगे क्या है इसकी वर्तमान स्थिति। तो वर्तमान स्थिति आप लोग जानते हो कहाँ पे पड़ता है, तो ये बिहार में है, ठीक है।
बिहार में।
बिहार में।
अब हम लोग आगे देखेंगे उत्तरापथ, उत्तरापथ तक्षशिला को उत्तरापथ कहा जाता है, ये पाकिस्तान में पड़ता है, ठीक है। दक्षिणापथ की बात करेंगे तो दक्षिणापथ स्वर्णगिरी है, ठीक है, ध्यान में कहाँ पे पड़ता है? कर्नाटक में पड़ता है, ठीक है। अवंती राष्ट्र की बात करेंगे तो उज्जैनी है, ध्यान रखिएगा मध्य प्रदेश में पड़ता है। और कलिंग की राजधानी की बात करें तोसली है जो कि ओडिशा में पड़ता था। ये पांच राज्य हुआ करते थे मौर्य प्रशासन के दौरान। यहाँ के जो संभालने वाले लोग जो होते थे प्रांतपति होता था, लेकिन प्राच्य की बात करें पाटलिपुत्र को मौर्य शासक जो प्रमुख थे वही संभालते थे, मतलब एक तरह से देखेंगे तो केंद्र शासित था ये। क्या था ये? केंद्र शासित था, यहाँ पे कोई राज्यपाल वगैरह नहीं होता था, जो शासक जो होते थे खुद ही इसका क्या करते थे, देखभाल करते थे, ठीक है। बाकी चार जो प्रांत हो गया, उत्तरापथ, दक्षिणी पथ, अवंती राष्ट्र, कलिंग, यहाँ पे क्या होते थे, प्रांतपति होते थे, ठीक है, ध्यान में रखेंगे। देखिए इतना विशाल आपका मौर्य साम्राज्य है, देख रहे हैं आप, श्रवणबेला, अनुराधापुरम, ये अनुराधापुरम श्रीलंका को बोलते हैं, किसको अनुराधापुरम? श्रीलंका है ये, ठीक है। इस सब में मौर्य साम्राज्य था, ठीक है।
अब आता है प्रांतीय प्रशासन किस प्रकार से चलता था, ठीक है। तो मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य के शासन संचालन को सुचारू रूप से चलाने के लिए अपने साम्राज्य को चार प्रांतों में विभाजित किया था। प्रांतों को क्या बोले, चक्र कहते हैं। देखिए चार प्रांत अभी किसके समय, चंद्रगुप्त मौर्य के समय, क्योंकि कलिंग विजय की बात करेंगे ध्यान रखिए कलिंग विजय नहीं हुआ था, ठीक है, ध्यान में कलिंग विजय नहीं हुआ था, ठीक है, ध्यान में रखना है, ठीक है। किसके समय कलिंग विजय होगा, तो कलिंग विजय चंद्रगुप्त मौर्य के समय होगा, ठीक है। तो चंद्रगुप्त मौर्य के समय बात करेंगे तो सॉरी अशोक के समय, मिस्टेक, गलती से मैं थोड़ा इधर उधर निकल जाता हूँ, ठीक है। तो ध्यान में चंद्रगुप्त मौर्य के समय क्या था, कितने थे, चार प्रांत थे, ठीक है। अब प्रांत को क्या बोलते थे, राज्य को क्या बोलते थे, प्रांत को क्या बोलते थे, चक्र कहा जाता था, ठीक है, क्या बोलते थे, चक्र कहते थे, ठीक है। अब प्रांतों का शासन सम्राट के प्रतिनिधि के द्वारा संचालित होता था। भाई साहब सारे प्रांत, अभी राज्य में क्या होता है, मोदी जी है कि मुख्यमंत्री राज्य को चलाने के लिए है, ठीक है, मुख्यमंत्री है ना, लेकिन मुख्यमंत्री होने के बावजूद भी देखिएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा क्या होता है, राज्यपाल को नियुक्त किया जाता है प्रांत में, किया जाता है कि नहीं किया जाता है। तो राज्यपाल को जो नियुक्त किया जाता है, ठीक है, तो उस समय भी क्या होता था ना, तो उस समय भी आप देखोगे तो शासक के द्वारा क्या होता था, प्रांत को चलाने के लिए अपने लोगों को नियुक्त किया जाता था, जो उनके क्या होते थे, उनके करीबी होते थे, या फिर ज्यादातर सेंस में आप देखोगे तो राजकुमारों को ही मतलब प्रांतों में नियुक्ति मिलती थी। जैसे अशोक के बारे में बात करें तो अशोक को उज्जैन का शासक या फिर उज्जैन का राज्यपाल, अवंती का राज्यपाल बनाया गया था बिंदुसार के शासनकाल में, बनाया गया था कि नहीं बनाया गया था, ठीक है, तो उसी तरह से था, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो प्रांतों की संख्या की बात करेंगे तो चार थी। अब प्रांतों का शासन सम्राट के प्रतिनिधि के द्वारा संचालित होता था। सम्राट अशोक के काल में प्रांतों की संख्या पांच हो गई। प्रांतों चक्रों का प्रशासन राजवंशीय कुमार नामक अधिकार पदाधिकारी के द्वारा होता है, ठीक है। तो राजा का पुत्र हो सकता था, राजा का रिश्तेदार हो सकता था, कुमार का मतलब तो राजकुमार ही होता है, ठीक है, मतलब राजवंशीय कुमार ही मतलब करते थे। आप देखेंगे कुमार मात्य की सहायता के लिए आप देखेंगे सब में क्या लग जाएगा, मात्य, जहां पे मात्य लगे वो क्या हो गया, अधिकारी हो गया, ठीक है। तीर्थ के बारे में बात किया गया है ना, तो जहां पर भी मात्य लग गया वो क्या हो गया, बड़े अधिकारी हो गए। तो कुमार मात्य की बात करें, उनकी सहायता के लिए प्रत्येक प्रांत में महामात्य नामक अधिकारी होते थे। शीर्ष पर साम्राज्य का केंद्रीय भाग, तब पश्चात प्रांत आहार होता था, विभक्त में था, ठीक है। तो शीर्ष पर साम्राज्य का केंद्रीय भाग प्रभाग होता था, उसके प्रांत आहार में मतलब विषय में मतलब विभक्त होता था। और ग्राम प्रशासन की सबसे छोटी इकाई थी, जो कि हर प्रशासन में आप देखोगे तो यही होता था, ठीक है। आहार का जो विषय के, आहार विषय पति के अधीन होता था, ठीक है। आहार को क्या बोलते हैं, आहार को विषय बोलते हैं ना, मतलब जिला हो गया। सबसे पहले तो सबसे पहले राज्य है, साम्राज्य है, उसके बाद प्रांत है, प्रांत के बाद क्या आहार है, और उसके बाद विषय के बाद क्या है, आहार मतलब के बाद क्या है, ग्राम है। तो मतलब पहले वो साम्राज्य क्या हो गया, सबसे पहले साम्राज्य, साम्राज्य के बाद क्या प्रांत, प्रांत को क्या बोलते हैं, चक्र बोलते हैं ना। उसके बाद क्या हो गया, ठीक है, विषय या फिर आहार कह लीजिए, ठीक है, वो हो गया। उसके बाद क्या हो गया, गांव हो गया, ठीक है।
तो यहाँ पे चक्र को संभालने तो कौन संभालते थे चक्र को? तो यहाँ पे राजकुमार संभालते थे, संभालते थे ना जी, जिसको कुमार बोलते थे। और यहाँ पे आहार को संभालने के लिए कौन होता था? इसको विषय कहा जाता था, इनको संभालने के लिए विषयपति होता था। जिले के प्रशासनिक अधिकारी का नाम क्या था? स्थानिक था, ठीक है। गोप दस गाँव की व्यवस्था करता था। मेगास्थनीज के अनुसार मौर्य शासन का नगरीय प्रशासन छह समितियों में विभक्त थी। और छह समिति में कितने लोग होते थे? तो छह समिति में पांच पांच लोग होते थे, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये काफी अधिक महत्वपूर्ण है, इसे आप ध्यान में रखना है। आप देखेंगे छह समिति में कौन कौन लिखते हैं? देखिए पहला समिति का काम क्या था? उद्योग शिल्पों का निरीक्षण करती थी। द्वितीय समिति का विदेशियों की देखरेख करती थी। तृतीय समिति जनगणना संभालती थी। चतुर्थ समिति की बात करें व्यापार वाणिज्य की व्यवस्था था। पंचम समिति बिक्री व्यवस्था निरीक्षण करती थी। और छठम समिति की बात करें बिक्री व्यवस्था करती थी, ठीक है। तो ये सब आपको ध्यान में नहीं रखना, बस आपको ध्यान में रखना है सब मौर्यकालीन नगरीय प्रशासन छह समिति में भी रखती और छह समिति में कितने थे? पांच पांच लोग थे। मतलब ये पांच पांच लोग मिलके, ठीक है, क्या करते थे? पूरे नगर को क्या करते थे? संभाल देते थे, ठीक है। अब बात नगरीय प्रशासन के संदर्भ में हम लोग क्या करना है, प्रश्न देखेंगे। तो नगर में अनुशासन बनाए रखने के लिए तथा अपराधों पर नियंत्रण रखने के लिए व्यवस्था की गई थी, जिसे रक्षित कहा जाता था। रक्षित साहब की बात करेंगे, उनका काम था नगर में अनुशासन बनाकर रखना तथा अपराध पे नियंत्रण करना, ठीक है। मतलब ये एसएसपी साहब थे, ठीक है, सीनियर पुलिस अधिकारी होते थे, मतलब इनका डिसिप्लिन मेंटेन करना और साथ में क्या था, तो मतलब क्या करना था, तो अपराधों पर नियंत्रण करना, कंट्रोल करना इनका काम था, ठीक है। यूनानी स्रोतों से ज्ञात है कि नगर प्रशासन तीन प्रकार के अधिकारी संभालते, इसको एग्रोनोमाई, एग्रोनोमाई की बात करेंगे तो ध्यान में जिला अधिकारी होते थे, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब थे, ठीक है। उसके एंटीनोमाई की बात करें नगर आयुक्त होते थे, ठीक है, ध्यान में रखेंगे आयुक्त थे, ठीक है। तीसरा जो थे एक सैन्य अधिकारी थे। तो वहां पे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब भी थे, नगर आयुक्त साहब भी थे, साथ में सैन्य अधिकारी भी थे। ये तीनों अधिकारी मिलकर क्या करते थे, नगर की सारे रिस्पॉन्सिबिलिटी को मतलब क्या करते थे, संभालते थे, ठीक है, ध्यान में रखेंगे। आप देखिए मौर्यकालीन में मंत्री परिषद की बात करेंगे तो 18 प्रकार के बारे में दिया हुआ है ना। अब उनको देखेंगे, मंत्री जो होता था उनको सबसे प्रमुख होते थे प्रधानमंत्री होते थे। पुरोहित के काम क्या था, तो धर्म एवं दान विभाग का प्रधान होता था। राजा को एडवाइस भी पुरोहित देता था, ठीक है। सेनापति के सैन्य विभाग का प्रधान था। युवराज जो था राजा का पुत्र होता था। दौवारी क्या होता था, तो राजकीय द्वार का रक्षक को दौवारी कहा जाता था। अं-, अंत प्रवेशिक, ठीक है, अंतपुर का अध्यक्ष होता था। ये सब नामे में छिपा हुआ है। समाहर्ता को कलेक्टर कहते थे, क्या बोलते थे, समाहर्ता किसको कहा जाता है, कलेक्टर को। राजस्व का संग्रह करता था। सन्निधाता, एग्जाम में ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, सन्निधाता का काम बताओ क्या, ठीक है। तो क्या था इसका, राजकीय कोष का अध्यक्ष की बात करेंगे तो आपका सन्निधाता होता था। प्रशास्ता क्या थे, कारागार का अध्यक्ष, जेलर साहब थे ये, क्या थे ये, जेलर था ये, ठीक है।
अब यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे प्रदेष्टि की बात करें, देखिए अभी जितना भी मौर्य प्रशासन में था ना, अभी भी वो सब है, अभी भी वर्किंग है, बस उसका थोड़ा बहुत इधर उधर अगर दिमाग लगाएंगे तो सब समझ में आ जाएगा। सब सारे के सारे अधिकारी जो अभी भी है, कमिश्नर साहब थे प्रदेष्टि, पौर कौन थे? महापौर, मेयर जो होता था नगर का कोतवाल, ठीक है, पौर कहते थे उसको, अभी भी महापौर बोला जाता है ना। व्यवहारिक क्या था? व्यवहारिक न्यायालय होता ना, प्रमुख न्यायाधीश था। नायक की बात करें, नगर रक्षा का अध्यक्ष होता था। कर्मांतिक क्या था? तो कर्मांतिक भी एग्जाम में पूछा जाता, उद्योग एवं कारखानों का अध्यक्ष हुआ करता था। दंडपाल क्या था? सेना का सामना, सेना का सामान को एकत्र करने वाला व्यक्ति था दंडपाल। सेना को क्या जरूरत है, सेना व्यवस्थित है कि नहीं, ये सारे रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती थी? दंडपाल, दंडपाल की होती थी। उसका दुर्गपाल की बात करेंगे तो दुर्ग का रक्षक की बात करेंगे तो ये दुर्गपाल होता था। हाँ, अंतपाल क्या था? तो सीमावर्ती दुर्गों का रक्षक की बात करेंगे अंतपाल था। तो दुर्ग का, दुर्ग के अंदर, दुर्ग का जो रक्षक जो था उसको दुर्गपाल कहते थे, और सीमा का जो रक्षक जो था, मान लीजिए मौर्य साम्राज्य यहां तक आके समाप्त हो जाती है तो भाई साहब यहाँ पे सेना होगा ना, ताकि बाहर से कोई आक्रमण न करे, तो उसको अंतपाल कहते थे। तो दुर्गपाल भी था, अंतपाल भी। दुर्गपाल दुर्ग के रक्षक था, अंदर का देखता था, और अंतपाल सीमावर्ती दुर्गों का रक्षक था, ठीक है। मान लीजिए सीमा के पास में जो दुर्ग जो होता था, जहां पे सेना रखती थी, तो वहां का रक्षक को अंतपाल कहते थे। तो दुर्गपाल भी था और अंतपाल भी था, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब मौर्य काल में आप चलेंगे, डिपार्टमेंट के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो मौर्य काल में डिपार्टमेंट के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप देखोगे, ठीक है, सबसे पहले एक मिनट थोड़ा सा जूम कर दो। सबसे पहले आप देखोगे जिसका मतलब अक्षपटला, ठीक है, अक्षपटलाध्यक्ष, ठीक है, क्या होता था? तो लेखा विभाग का प्रधान होता था। सीताध्यक्ष की बात करेंगे तो कृषि विभाग का प्रधान होता था। आकराध्यक्ष की बात करेंगे तो खनिज विभाग का प्रधान होता था। लक्षणाध्यक्ष की बात करें टकसाल का अध्यक्ष होता था। लवणाध्यक्ष की बात करेंगे नमक से संबंधित विभाग था लवना, लवण का मतलब होता है नमक, ठीक है। लक्षणाध्यक्ष ध्यान रखिए टकसाल। विभिताध्यक्ष की बात करेंगे चरगाह का अध्यक्ष होता था। नवाध्यक्ष की बात करेंगे नाव एवं जहाजों का अध्यक्ष होता था। बंदगराध्यक्ष की बात करेंगे जेल खाने का अध्यक्ष होता था। गणिकाध्यक्ष की बात करें वेश्याओं के विभाग का अध्यक्ष था, इनसे टैक्स लिया जाता था, ठीक है, मतलब ये लीगल था, ठीक है। सुनाध्यक्ष की बात करें बुचर खाने का अध्यक्ष होता था। विजयनगर साम्राज्य में वेश्याओं से आय जो होती थी उनसे मतलब क्या होता, पुलिस का सैलरी दिया जाता था, मतलब इतना प्रोस्टिट्यूशन उस समय था। कताई बुनाई विभाग का अध्यक्ष को सूत्राध्यक्ष कहते थे। बाट एवं माप विभाग का अध्यक्ष की बात करेंगे पौतवाध्यक्ष होता था। सीमा प्रदेश की देखभाल करने वालों को अंतपाल कहते थे। अब बंदरगाहों का विभाग का अध्यक्ष पतनाध्यक्ष, अभी भी पतन बोलते थे ना, ये सारा का मीनिंग जो है ना इसके वर्ड में भी छिपा हुआ है, ठीक है। अब इसको सही से पढ़ोगे तो पता चल जाएगा, ठीक है।
सारा इसी में छिपा हुआ है। पतन का मतलब बंदरगाह, अंतपाल मतलब सीमा पर, पौत का मतलब बाट माप, ठीक है, बाट माप का विभाग का अध्यक्ष था। सूत्राध्यक्ष कटाई बुनाई था, नहीं सूत्र धागा, ठीक है। सुनाध्यक्ष बूचड़ खाना था। गणिका मतलब वेश्या ही होता है। बंध, बंधगराध्यक्ष मतलब बंधक, ठीक है, जेल खाना। नवा का मतलब नाव, नाव होगा। विविता का मतलब चारागाह होता है। लवना का मतलब लवण का मतलब नमक होता है। लक्षणा का मतलब क्या, टकसाल है, ठीक है। आकरा का मतलब क्या था, खनिज होता है, ठीक है। सीताध्यक्ष तो भूमि को ही कहते थे, ठीक है। अ- अक्ष पटलाध्यक्ष की बात करें, लेखा विभाग का मतलब क्या था, प्रधान हुआ करता था, ठीक है। अब आते हैं, ये कल पढ़ाऊं क्या आज पढ़ाऊं? पढ़ा देता हूँ, ठीक है, समाप्त हो जाएगा ना, ये यहाँ से कर दूंगा तो कल हम लोग मौर्योत्तर काल पढ़ेंगे ना, ये पढ़ा दे रहा हूँ, ठीक है।
जिसमें।
अब देखेंगे मौर्य काल की बात करेंगे तो मौर्य साम्राज्य का बौद्ध धर्म के साथ संबंध की बात करेंगे तो मौर्य साम्राज्य का बौद्ध धर्म के साथ अन्योन्याश्रय संबंध था, ठीक है, मतलब दोनों के तरफ से लाभ एक दूसरे को मिलती थी। सम्राट अशोक ने कलिंग युद्ध के बाद अहिंसा और शांति का अनुगामी बौद्ध धर्म प्रभावित होकर बुद्धम शरणम गच्छामि, ठीक है, धम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि, मतलब और जियो और जिनो देखो जैसे लोक कल्याणकारी आदर्शों को अपने राज धर्म में शामिल किया। आज इसी के आधार पे खाओ और खानो दो, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो जियो और जिनो दो, संगम शरणम गच्छामि, धम शरणम गच्छामि और बुद्धम शरणम गच्छामि, इन पे इन्होंने काम किया, ठीक है। लोक कल्याणकारी आदर्श राज्यों को अपने राज धर्म में शामिल किया। बौद्ध धर्म अपनाने का और अशोक ने बौद्ध नीतियों में उनके आदर्शों का प्रचार प्रसार के लिए भारत के बाहर भी अपने दे, दे, भारत के बाहर देशों में अपने धम्म महापत्रों को भेजा। यहाँ तक कि इसके प्रचार के लिए अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा तक को भी भेज दिया, ठीक है। सारनाथ में संरक्षित सारनाथ सिंह स्तंभ में, ठीक है, चतुर सिंह के नीचे भगवान बुद्ध के जीवन के संबंधित चार पशु दिया हुआ है, ठीक है। कौन कौन? हाथी, घोड़ा, बैल और सिंह है। ध्यान रखिए कौन कौन है, हाथी है, घोड़ा है, बैल है और सिंह है, ठीक है, वो चार है। ऊपर में बात करेंगे सारनाथ में कितने शेर है, तो सारनाथ में चार शेर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। ये आकृतियां उत्तीर्ण है जिसमें कौन कौन, हाथी, घोड़ा, बैल और सिंह, ठीक है। इसे सम्राट अशोक ने भगवान बुद्ध द्वारा धर्म चक्र प्रवर्तन यानी प्रथम उपदेश देने की ऐतिहासिक घटना की स्मृति में बनाया था, ठीक है। ये सारनाथ जो बना हुआ है, ठीक है, कहाँ पे सारनाथ? सारनाथ जिला बताइए, जिला, स्टेट नहीं, ठीक है, वाराणसी के पास में सारनाथ पड़ता है, ठीक है, वाराणसी शहर से पीछे ही है थोड़ा, ठीक है, ध्यान रखें।
बनारस में।
तो वहां पे क्यों बनाया गया था धर्म चक्र प्रवर्तन यानी प्रथम उपदेश देने के क्रम में बनाया गया था, ठीक है, क्योंकि उन्होंने प्रथम उपदेश कहाँ दिया, ऋषिपट्टनम में दिया था, फिर सारनाथ में दिया था, या फिर दोनों जगह दिया था।
सारनाथ।
ऋषिपट्टनम को ही सारनाथ कहा जाता है, ठीक है, सारनाथ को ही ऋषिपट्टनम कहते हैं। कई बौद्ध स्थापत्यों में सांची, भरूच, सारनाथ जैसे प्रमुख स्तूपों के अलावा अनेक बौद्ध विहारों का निर्माण मौर्य साम्राज्य के द्वारा किया गया। बौद्ध भिक्षु के वर्षावास होता विश्राम स्थल को विहार कहते थे। वर्षा के समय लोग बाहर नहीं निकलते थे, ठीक है, विश्राम स्थल का जो विहार कहा जाता है, ठीक है। बराबर में नागार्जुनी पहाड़ियों के कई शैलकृत गुफाओं का भी निर्माण किया, ये सब भी क्या थे, विश्राम स्थल भी थे, ठीक है। तो जहां पे ये रहते थे उनको विहार करते थे, या जहां पे इनकी आ, आ, देहांत होने के बाद या फिर इनकी वस्तुएं रखी जाती थी, इनका अंश होता था, उनको क्या बोलते थे, चैत्य बोलते थे। क्या बोलते थे इनको, चैत्य बोलते थे, ठीक है। हाँ, स्तूपा चैत्य उसी को कहते हैं, ठीक है, ध्यान रखिए। स्तूपा के ऊपर ही चैत्य बनाया जाता था, ठीक है, ध्यान रखिए, जो कि ऐसे होता था, ठीक है, अंडाकार आकार का होता था, ठीक है, अंडाकार आकार का होता है, ऐसे होता है, ठीक है, ऐसे बनाया जाता है, ठीक है, ध्यान में रखेंगे, ठीक है। ये था, बीच में क्या था, इनके सामान वगैरह को रख देते थे, ठीक है, ध्यान में रखेंगे, ठीक है। कल हम लोग पढ़ेंगे मौर्योत्तर काल में बिहार के बारे में पढ़ेंगे, जो कि मौर्य काल के बाद, क्योंकि अंतिम शासक बृहद्रथ की हत्या की जाती है शुंग वंश पुष्यमित्र शुंग के द्वारा, ठीक है। तो ये कल की क्लास में होगी आपकी क्लास।